हे भी आर्मी, क्या हाल चाल, कैसन बा सारे लोग? एकदम जबरदस्त, झकास चकाचक गो ट्रिक में स्वागत है तुम्हारा। लास्ट ट्रिक जो तुमको बताई थी अल्काइल हैलाइड वाली, वो भी बड़ी जबरदस्त ट्रिक थी। कहीं पर कोई भी स्पेशीज दिया रहे, कोई भी अल्कोहल हो, अल्केन, अल्किन, अल्काइन हो, तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है, अल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट कर दो, उसके बाद सारे रास्ते ओपन हो जाते हैं। तो वहां पर जो मैंने तुमको असाइनमेंट और प्रैक्टिस सेट दिए थे, शायद तुमने कर लिया होगा। पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में तुमको मिल जाएगा पिछले वीडियो के, इसी वीडियो के। टेलीग्राम चैनल जो आउटलायर का है, वहाँ नियम कानून बहुत सख्ती से फॉलो होते हैं। अगर तुम वहाँ एडेड हो तो फिर बात वहां पर भी बन जाती है, वहां पर सारी पीडीएफ तुमको मिलती रहती है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मेरे नजर में बहुत ही अल्ट्रा प्रो लेवल पर आप इसको यूज कर सकते हैं। कोई अगर आपसे कहता है, सुन लेना ध्यान से, अब ये आपके सिलेबस का है, आप जेईई मेन एडवांस के लिए घिसाई करते हो खूब इसके ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के क्वेश्चन तो इधर बहुत आने लगे हैं जेईई मेन में। तो अगर कोई तुमको ये कहे कि बोर्ड्स में मार्क्स कट जाएंगे ऐसे वैसे तैसे जैसे करोगे, तो मेरी बात करवा देना तो जरा, कौन है वो जो ऐसा कह रहे हैं? अगर बोर्ड लेवल पर ये बातें चल रही हैं, बहुत गलत है, ऐसा नहीं होता। अपने हजारों लाखों स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कि बोर्ड एग्जाम पास किया है फ्लाइंग कलर से, 95 96 स्कूल टॉपर्स रहे हैं जेई वाले, जो जेई में अच्छा करते हैं, जो सिंसियर रहते हैं जेई के लिए, सारे ही टॉपर होते हैं जेई के बोर्ड्स के, सारे के सारे जो जेई में अच्छा कर रहे होते हैं बोर्ड्स के टॉपर होते हैं। तुमने ढेरों की कहानी तुमको मैंने सुना दी है, नहीं जानते हो, टीचर नहीं जानते, मेरे से बात करवा दो। ऐसा कभी नहीं होता कि तुम साइंस की चीजें यूज करने जा रहे हो, तुम दिखा रहे हो, अपने स्टेप्स दिखा रहे हो, अपने तरीके दिखा रहे हो कन्वर्जन के, अगर वो लॉजिकली सही है कोई काट नहीं सकता, कभी कटते नहीं, बोर्ड से मार्क्स नहीं कटते। इनफैक्ट तुम्हारे डिफरेंट तरीकों की वजह से तुम्हारी कॉपी डिफरेंट मानी जाती है, तुम्हें रिलेटिवली ज्यादा अप्रिशिएट किया जाता है और रिलेटिवली तुम्हें मार्क्स ज्यादा मिलते हैं। ये बात बता देना अगर तो कोई, कोई स्टूडेंट या कोई टीचर तुम्हें बोले कि ऐसे मेथड और वैसे मेथड नहीं यूज करते हैं तो समझे। और तुमको फिक्र क्यों करनी है यार, चुपचाप तुम मेरी बात सुनो ना, चुपचाप तुम मेरी बात सुनो <laughs> ठीक है। तो मेरे सारे स्टूडेंट्स जो भी जेई वाले हैं, जो भी सिंसियर स्टूडेंट है, वो भाई सातों जन्म से यही यूज करते आ रहे हैं सारी बेसिक ट्रिक्स, और इन्हीं वजह से उनकी कॉपी ज्यादा अच्छी मानी जाती है। वही रटंत तरीके से, स्कूल वाले तरीके से तुम कर रहे होते हो, वही तुम ढेरों तरीके अपना लेते हो, मतलब शॉर्टकट्स बहुत अच्छे माने जाते हैं। अब ये हो सकता है कि अगर कोई रेस्ट्रिक्शन लगा दी जाए कि नहीं ये चार स्टेप में करना है कन्वर्जन, ये इसी रिएजेंट के थ्रू करना है, एक दो ये वाले रिएजेंट तो पक्का यूज करने हैं, तो तुम्हें सोच समझ के करना पड़ेगा। आओ इसे देखते हैं, बाकी बातें बाद में। अब जैसे ये कन्वर्जन है कि मुझको ना मिथनॉल को कन्वर्ट करना है इस मॉलिक्यूल में, अब अजीब सा बड़ा सा मॉलिक्यूल ले लिया मैंने, ब्रांचिंग भी है, अल्काइन भी है, अब आपका सर फटेगा कि ये कैसे होने वाला है, बट आप इसको बड़े आराम से कर सकते हैं। ऐसे समझिएगा, देखिए पहले इस अल्कोहल को अल्काइल हैलाइड में आप कन्वर्ट कर लेंगे। कैसे कन्वर्ट करेंगे, कोई भी आप S O C L two, P C L three, आप पी सी एल फाइव वगैरह कुछ भी यूज कर लीजिए जो कि ओ एच को सी एल में कन्वर्ट करता है। कर लिया। अब इसके बाद देखिए कभी भी आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का जब भी यूज कराएंगे तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में जो न्यूक्लियोफाइल होता है आर माइनस वाला पार्ट, इस आर माइनस का अटैक होता है कार्बन के डेल्टा प्लस पर। जैसे ही आप कार्बन के डेल्टा प्लस पर अटैक करवाएंगे तो एस एन टू अटैक से सी एल हट जाएगा। ये बेसिकली क्या है, nucleophilic substitution of second order है। जब ये अटैक करवाएंगे तो आर और सी एच थ्री जुड़ गए, तो net result is what, R जाकर के सी एच थ्री के साथ जुड़ गया। अब मैं इस सी एच थ्री के साथ चाहूं तो कैसा भी आर ले लूं, कोई रोक नहीं सकता तुम्हें। तुम कैसा भी आर ले लो, कोई थोड़ी ना रोक लेगा तुम्हें, किसी भी तरह का आर ले लो। अब मैं ये देखूंगा कि फाइनल प्रोडक्ट मुझको क्या बनाना था, इसमें मैं ढूंढूंगा कि कहां गया मेरा सी एच थ्री, तो मुझको सी एच थ्री दिखाई दे रहा है, ये पार्ट है ना सी एच थ्री वाला, ये देखो ये सी एच थ्री है, ये सी एच थ्री वाला पार्ट है, करेक्ट। अगर ये सी एच थ्री वाला पार्ट है तो फिर बाकी पार्ट, वो बाकी पार्ट क्या कहलाएगा, उस बाकी पार्ट को मैं क्या बोलने वाला हूं, इस बाकी पार्ट को मैं बोलने वाला हूं आर। ये आर है मेरा, ये पूरा का पूरा आर है, दिस इज एन अल्काइल, और अल्काइल कुछ भी हो सकता है, वहां पर अराइल भी हो सकता है। तो ये आर वाला पार्ट, ये सी एच थ्री वाला पार्ट, तो that means R M G X में जो मेरा आर था वो क्या था, जो मुझे चाहिए था, मैंने उसी को आर बना दिया। मुझे कौन सा आर चाहिए था, ये आर चाहिए था ना, तो दिस इज our are, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, दूसरे कार्बन पे मिथाइल, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन और उस पर फिर अल्काइन। ये मेरा आर का पहला कार्बन है जो जाकर के इस सी एच थ्री से जुड़ा, तो that means के इसी पर माइनस है और इसी के साथ मैंने एम जी बी आर जोड़ दिया, कहानी खत्म हो गया। इतना इजी है, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड दे दे, मैं उसमें से उस पार्ट को माइनस करूंगा जिस पर अटैक करवाना था, इस पर सी एच थ्री पर। बट पहले हाँ वो जो भी है उसको एल्काइल हैलाइड में कन्वर्ट कर लेना, क्योंकि एस एन टू तो इसी पे होने वाला है। तो बात बन गई, देखो चकाचक, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड दे दे, कितने स्टेप्स लगे तुमको, एक और एक दो, दो स्टेप में कहानी खत्म। और ऐसे तुम करने गए तो तुमसे सातों जन्म में शायद ना हो। <laughs> तो चलो प्रैक्टिस करते हैं। अब इस स्पेसिस को कन्वर्ट करना है, तुम सोच रहे होगे कि भाई एरोमेटाइजेशन वगैरह करना होगा, भाई साहब हम तो नहीं करने वाले, हम तो इसे एक स्टेप में खत्म कर देंगे। हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे, अच्छा इन्होंने क्या किया है, कौन सा स्पेसिस दिया है मुझको, ये अटैक इस पर होना था, अगर इस पर अटैक होना था तो मैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट इससे बना लूंगा, इस वाले पार्ट से। तो इस वाले पार्ट से ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ये फिनाइल है, तो फिनाइल इसके साथ मैं M G B R, M G C L कुछ ले लूंगा, हो गया खत्म, डन। अब यही एम जी बी आर के साथ लगा हुआ जो पी एच माइनस है, ये पी एच माइनस आएगा, एस एन टू अटैक देगा। देखिए आपको क्या करना होता है, एक अल्काइल पार्ट जिस पर अटैक होने वाला है, उसके अलावा क्या चाहिए, ये चाहिए था फिनाइल वाला पार्ट, तो उसी का ग्रिग्नार्ड बना लिया मैंने, बन गया।
तो हमारा जो आर है वो आर क्या है इस बार? पीएच है। कहानी खत्म। R C H three is final result, R is P H. एक स्टेप में कहानी खत्म। पता नहीं आप क्या क्या कर रहे होगे। आया मजा तो कमेंट में जो है ढेर सारा प्यार मिल जाना चाहिए। फिर से कॉम्प्लिकेटेड मॉलिक्यूल, अरे कोनो दिक्कत नहीं जी, क्या ही दिक्कत है इसमें। हम सर्च कर रहे हैं अटैक किस पे करना था, सी टू एच फाइव पे। That means हमारा जो आर है वो ये पार्ट है, so this is our R, right. ये अगर हमारा आर है तो इसी आर का ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हमें चाहिए। जो आर एम जी एक्स हमें लेना है वो आर एम जी एक्स इस आर से बनाना है, उसी आर एम जी एक्स का अटैक हमें करवाना है। इस आर एम जी एक्स का अटैक करवाएंगे और इस अटैक से हमें जो चाहिए था वो मिल गया। कहानी तमाम है, समझे? लीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। तो इस स्पेसिस को कन्वर्ट करना है, थोड़ा और लेवल को अप करने की कोशिश की है। अगर ऐसा कुछ है लेवल अप करना है तो आप क्या सोच रहे होंगे कि यार यहां पर तो समझ नहीं आ रहा है कौन सा ग्रिग्नार्ड यूज करे, अल्कोहल बना दिया है। तो एक्चुअली ना आप अभी तक क्या सीख रहे थे कि इस साइड वाला पार्ट देखते थे, एक्स्ट्रा क्या ऐड करना है, और उसी को ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के रूप में लेते थे। बट आप इसे भी ग्रिग्नार्ड बना सकते हैं। इसे ग्रिग्नार्ड कैसे बना सकते हैं आप? ये जो स्पेशीज है इस स्पेशीज के साथ, इस स्पेशीज के साथ आप क्या कर सकते हैं, इस स्पेशीज के साथ आप कुछ ऐसा कर लीजिए, देखिएगा, हम्म, इस स्पेशीज के साथ ना आप कर लीजिए ऐसा कि इसे पहले आप इसमें डालिए बी are to F E के थ्रू बी आर प्लस निकालिए, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन करवा दीजिए। जो बी आर प्लस बनता है ना इस लुईस एसिड के साथ, ये बी आर प्लस पहले बेंजीन पर अटैक करेगा और देखो ये बना देगा। जैसे ही मेरे पास ना एक अराइल हैलाइड बन गया, देखो ये अराइल हैलाइड है, एल्काइल हैलाइड हो या अराइल हैलाइड हो, जैसे ही आप उसका रिएक्शन करवाते हो मैग्नीशियम और ड्राई ईथर के साथ, बस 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 magnesium dry ether, that means Grignard reagent बन करके तैयार। तो magnesium dry ether, moist ether नहीं क्योंकि वाटर के साथ रिएक्शन हो जाता है। तो जैसे ही आपने ये काम करवा दिया वैसी बात बन गई ना। अब ये खुद ही जो स्पेशीज था वो खुद ही बन गया ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो हम ये दूसरी ट्रिक है जिसमें कि हम रिएक्टेंट को ही ग्रिग्नार्ड बना देते हैं। पहले ग्रिग्नार्ड पर ग्रिग्नार्ड बाहर से ला करके अटैक करवा रहे थे, अब ये ग्रिग्नार्ड बना दिया इसी को। तो यहां पर माइनस, इसी के साथ साथ एमजीबीआर। अब आप क्या करेंगे, अब आप लीजिए ना, अब आप लीजिए ना, आप ढूंढिए, सर्च कीजिए क्या चाहिए था आपको। ये एक दो तीन, तीन कार्बन वाला दिखाई दे रहा है, आपको दिख रहा होगा कि ये बेंजीन वाला पार्ट वो तो आपके पास है ही ऑलरेडी, है ना, है। और आपको तीन कार्बन की चेन दिखाई दे रही, तो एक, दो, तीन, तीन कार्बन की चेन, तीन कार्बन की चेन साथ में जोड़नी है, बट ऐसे जोड़ना है कि बीच वाले पर अटैक हो, तो बीच वाले पर अटैक भी होना चाहिए, इस जगह से अटैक होगा यहां पर, ऐसे अटैक होना चाहिए कि बीच वाले कार्बन पे अल्कोहल बन जाए। ये तभी होगा जब वहां पर कोई ऑक्सीडाइज्ड पार्ट होगा और उस ऑक्सीडाइज्ड पार्ट को इलेक्ट्रॉन दे करके उसका रिडक्शन करवाएंगे, और एक बार रिडक्शन होना है तो कौन सा ऐसा स्पीशीज जिसके एक बार रिडक्शन से अल्कोहल बन जाएगा? Aldehyde ketone. बीच वाले कार्बन पे एल्डिहाइड बन नहीं सकता, तो पक्का वहां पर क्या रहा होगा? कीटोन रहा होगा। That means actually आप बातें कर रहे हैं एसीटोन की, तो एसीटोन पर आपने अटैक करवाया, जैसे आपने एसीटोन पर अटैक करवाया, लीजिए इस अटैक से क्या हो गया, ओ की तरफ पाई बॉन्ड घूम गया, ये आकर के इससे जुड़ गया, जब आकर के जुड़ गया तो इस बेंजीन के जिस कार्बन से अटैक हुआ उस कार्बन से इस सेकंड वाले कार्बन पर ओ माइनस बना दीजिए, साइड से इस पे ये दो कार्बन जुड़े हुए हैं, ओ माइनस के साथ ही MgBr आकर के जुड़ जाएगा, MgBr neutralise करने के लिए, राइट। अब आप इसी की हाइड्रोलिसिस करवा दीजिए, जब आप हाइड्रोलिसिस करवाएंगे तो ये O minus जो है वो OH पे चेंज हो गया, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, दूसरे कार्बन पे OH, जो MgBr है वो वाटर के OH को लेकर के साइड हो जाएगा, MgBr OH, देखा, तो ये आपका फाइनल प्रोडक्ट ऐसे बन गया। तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड था, नहीं बनता, बड़े आसानी से बना दिया है। तो आप ऐसी सारी चीजें सीखिए, बोर्ड्स में बिंदास लिखिए, कोई काटे केस मुकदमा, रुकना नहीं, कर ही नहीं सकता, अरे कर ही नहीं सकते, स्कूल वाले भले करें, स्कूल में अलग कहानी चल रही होती है, बोर्ड्स में नहीं चलती ऐसी कहानी। बोर्ड्स में तो ये सब चीजें बहुत अप्रिशिएट, बहुत अप्रिशिएट किया जाता है। ये भी एक है जिसमें कि अल्काइन है, अल्काइन को एसिटोफेनोन में कन्वर्ट किया है, स्कूल में एसिटोफेनोन बनाने बढ़ा देते हैं। अगर स्कूल के मेथड से चले तो फ्रीडल क्राफ्ट्स रिएक्शन वगैरह करवाएंगे, हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू करने की कोशिश करते हैं इसको, और इजीली बनेगा। तो हम कैसे करेंगे ऐसे भाई, हम ऐसा कुछ करेंगे, यहां से सारे लोग कहेंगे कि हाँ एरोमेटाइजेशन कर दो, तो ठीक है, सही है, कुछ भी गलत नहीं है। हमें पता है कि इसको हम क्या करने वाले हैं, आयरन है ना, या फिर मतलब हॉट आयरन। मुझे लगता है ना कि पिछला जो कन्वर्जन वाला था उसमें मैंने ना सेम हॉट कॉपर ट्यूब या आयरन ट्यूब से नहीं, मैंने C R two three V two five से करवा दिया, उसको ठीक कर लेना। अभी जस्ट मुझको स्ट्राइक किया कि पिछले वाली जो ट्रिक थी उसमें एक जगह पे क्वेश्चन की सॉल्विंग कर रहा था मैं, तो C R two three V two five लिख दिया, ठीक कर लेना, मैं अभी पिछले वाले वीडियो में जाकर के ना वो कमेंट कर दूंगा, ठीक है। तो हॉट आयरन या कॉपर ट्यूब, इससे हमें पता है कि एरोमेटाइजेशन हो जाता है। हाँ, मेसिटाइलिन बनाया था एक जगह पे, यस याद आया। तो ये तो आप कर दोगे, लेकिन ये करने के बाद, ये करने के बाद जैसे आपने बना लिया बेंजीन, ये करने के बाद जनरली लोग क्या करते हैं, ऐसा करते हैं, मैं उसी के अल्टरनेट को डिस्कस कर रहा हूं कि देखो जहां जहां पे फ्रीडल क्राफ्ट्स रिएक्शन वगैरह तुम करते हो ना, सबके अल्टरनेट तुम ग्रिग्नार्ड के थ्रू निकाल सकते हो। और मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि कॉम्प्लिकेशन, तुमने पिछला वाला क्वेश्चन देखा, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड दे दे फट से बना दोगे, तो आदत रहनी चाहिए ग्रिग्नार्ड की। ग्रिग्नार्ड पे कमांड कर लो, बड़ी बेहतरीन चीज़ है, क्वेश्चन भी बहुत आ रहे हैं जेईई मेन में, और बाकी तुम कहीं पर भी यूज कर सकते हो। तो अभी तुम यहाँ पर ना अगर तुम ऐसा काम करते हो, देखो C H three C O C L और साथ में A L C L three, तो इस जो बेसिक सा जो स्कूल वाला जो मेथड होता है वो यही होता है। ये क्या करेगा, A L C L four minus बना लेगा, और A L C L four minus बनाने के बाद यहां जो प्लस होगा वो एक्चुअली इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन दे देगा, है ना। तो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन ई ए एस के थ्रू तुम्हें ये मिल जाएगा, ये मिल जाएगा। सही भी है, गलत नहीं है, लेकिन हम ट्राई करने वाले हैं किसके थ्रू, हम ट्राई करने वाले हैं, हम ट्राई करने वाले हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू। Let us see that के ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू ये चीज कैसे पॉसिबल है, है भी या नहीं है, राइट। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू देखते हैं, थोड़ा सा तिरछा कर लेते हैं, ज्यादा क्लैरिटी रहेगी, ठीक है। तो भाई अब कैसे करें, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू करके देखना चाहते हैं। मैं तो फिर से पिछले वाले क्वेश्चन में जैसे किया था, पहले B are to F E कर देते हैं, है ना, बी are to F E कर दिया तो आपको पता है ये चीज बन जाएगी सबसे पहले B R. And let us see कि अगर मैंने यहां पर बी आर लगा दिया, अब आप इसके साथ क्या करेंगे, जैसे आप इसके साथ ग्रिग्नार्ड, जिस जैसे आप इसके साथ एम जी लगाएंगे ड्राई ईथर में, वैसे ये ग्रिग्नार्ड खुद बन जाएगा। तो एम जी ड्राई ईथर करने पर ये खुद ही क्या बन गया, P H M G B R बन गया, इसके साथ एम जी बी आर आ गया। अब मुझे इससे बनाना है ये वाला स्पीशीज, तो मैं जानबूझ करके क्या करूंगा, जानबूझ करके इसके इस वाले पार्ट को सोच रहा हूं, क्या करूं मैं, आहा, इस वाले पार्ट को मैं इस वाले पार्ट के बारे में सोच रहा हूं, इसको हटाने दे, हट जाओ, हाँ गुड बॉय। अब इससे इस वाले पार्ट को देखना, मैं इसके बारे में सोच रहा हूं, यहां तक तो मुझको मिल चुका है ये P H M G B R वाला, अब C H three C O वाला पार्ट चाहिए मुझको, ठीक है। वो कैसे लाएंगे, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अटैक जब भी होता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के अटैक से जब आप एल्डिहाइड कीटोन पर करवाते हैं अल्कोहल बन जाता है, एसिड डेरिवेटिव्स पर करवाते हैं, दो इक्विवेलेंट, दो बार ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अटैक होना चाहिए तब जाकर के अल्कोहल बनता है। अगर एक बार करेंगे तो एल्डिहाइड कीटोन पे बातचीत रुक जाएगी। तो मैं इसी कॉन्सेप्ट का यूज करने की कोशिश करूंगा। सी एच थ्री सी ओ वाला पार्ट चाहिए ना, ऐड होना चाहिए सी एच थ्री सी ओ वाला पार्ट, तो साथ में ना एक लिविंग ग्रुप रख लो, काम बन गया तुम्हारा। अब इस माइनस का अटैक यहां होगा, ये ओपन होगा, जब ओपन होगा तो ओ पे माइनस आएगा, वो ओ माइनस वापस कार्बोनाइल बनाने की कोशिश करेगा, इस Cl को बाहर निकालेगा, समझे। This mechanism is called nucleophilic substitution via addition and elimination. और ये यहां हो रहा है, कहीं और नहीं हो रहा है, इस साइड हो रहा है, ध्यान रखना, ठीक है, उधर नहीं हो रहा है, यहां मत समझना, किधर हो रहा है, इस साइड हो रहा है। This process, not this one, ये वाला यहां था, <laughs> ठीक है। हाँ, अरे इसको ग्रीन कर दिया हमने, तो इसको हटा देते तुम्हें पता नहीं ग्रीन की वजह से कंफ्यूजन ना हो जाए भाई। ओके, तो ध्यान रखना ये वाला पार्ट यहां हो रहा है। अब इससे क्या होगा भाई, ये माइनस जाएगा, इस पे जुड़ेगा और ये पूरा पार्ट आकर के बेंजीन के साथ जुड़ गया, तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया। देख रहे हैं, ये फाइनल आंसर हो गया, देखा। तो ये भी तरीका है आपका, बट हाँ ध्यान रखना कि इस बार आपने जो ग्रिग्नार्ड एजेंट यूज किया है वो सिर्फ और सिर्फ वन इक्विवेलेंट ही यूज करना है, क्योंकि आपने अगर एक मोल एक इक्विवेलेंट से ज्यादा अगर दो मोल यूज किया तो इसे फिर से अटैक होगा और ये अल्कोहल में चेंज हो जाएगा, समझे। अब आपको ये चीज अच्छी करने के लिए मैंने चार क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट दिया है, आप इसको सॉल्व कर लीजिए, सो that कि जो पीडीएफ टेलीग्राम चैनल में आउटलायर में अपलोड करने वाले हैं या डिस्क्रिप्शन में डालने वाले हैं उसे आप मैच करा करके अपने स्टेप्स को देख लें। And yes, do tell me, मजा आया, सीखिए आपने जबरदस्त ट्रिक, दो बैक टू बैक बेहतरीन ट्रिक सिखाई है, मिस मत करना, आगे और ट्रिक अपलोड करते हैं। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, ढेर सारा प्यार और ढेर सारी दुआएं, आग लगाते रहो, पढ़ते रहो, टेक केयर।